Hello friends, welcome back to my channel. तो वीडियो की शुरुआत हम कर रहे हैं बहुत ही खूबसूरत मैरीगोल्ड के फ्लावर के साथ। और ये मैंने जो विंटर के मैरीगोल्ड प्लांट में लेके आई थी, उन्हीं में से मैंने ड्राई फ्लावर्स को यहाँ पे डाल दिया था। तो इसमें से काफ़ी सारे प्लांट निकल आए हैं और काफ़ी अच्छी flowering भी स्टार्ट हो गई है। करीब 10-15 प्लांट होंगे ये। मुझे इन्हें सेपरेट करना है ताकि मैं इन्हें अलग अलग पॉट में डाल के और लगा सकूँ। तो आज का वीडियो जो है वो इस पे नहीं है। देखिए, जब हमारे पास बहुत सारे प्लांट होते हैं तो कहीं ना कहीं कुछ हमारे प्लांट, कुछ हमारी चीज़ें जो है वो निगलेक्ट हो रही होती हैं। क्योंकि आजकल मैं वेजिटेबल पे ज़्यादा ध्यान दे रही हूँ, वेजिटेबल ग्रो करने पे। तो यहाँ पे जो मेरे ये वाला पोर्शन है, ये अभी ऐसे ही पड़ा है मैस। यहाँ पे मैंने कुछ वो प्लांट्स रख दिए थे जो डॉर्मेंसी में होते हैं, तो उन्हीं में मेरे बल्ब वाले प्लांट भी यहाँ पे थे। बल्ब जो है मैं निकाल के सेव नहीं करती हूँ, इन्हें किस तरह से सेव करती हूँ मैं दिखा चुकी हूँ वीडियो में। तो मैंने यूँ ही पॉट्स रख दिए थे, काफ़ी सारे एक दूसरे के ऊपर ही रख दिए थे। देखिए यहाँ पे भी आप देखिए एक के ऊपर एक रखे हुए हैं। तो यहाँ पे कुछ amaryllis lily के और कैलेडियम के और रजनीगंधा के भी बल्ब्स हैं, सारे समर के ही बल्ब हैं। तो जो मैं आपको दिखाना चाहती हूँ आज के वीडियो में वो है ये। ये देखिए, अमेजिंग सा सरप्राइज़ मिला मुझे अचानक से। ये जितने भी amaryllis lily के हमारे बल्ब थे वो बडिंग पे आ गए हैं, जबकि मैं काफ़ी दिनों से सोच रही हूँ कि इनको निकाल के आ, मैंने फरवरी लास्ट से ही सोच रखा है इनको निकाल के इनको मैं ठीक करूँ, इनको रिपोर्ट करूँ। बट मैंने जब सडनली देखा तो आ, मेरी अचानक नज़र गई तो यहाँ पे कुछ हमारे जो है बल्ब उस पर flowering पे आ गए हैं। ये वाला पॉट तो बिल्कुल वहाँ पे रखा हुआ है जहाँ से हमारी टंकी है जो पानी की, उसका ओवरफ्लो होता है तो इसमें काफ़ी पानी डलता है। तो यहाँ पे पत्तियाँ भी इसमें निकल आई हैं और पत्तियों के साथ एक बर्ड भी है। और यहाँ पे देखिए ये सारे पॉट मेरे जितने भी आप देख रहे हैं यूँ ही रखे पड़े हैं। मैं इनके तरफ बिल्कुल ध्यान नहीं देती हूँ, जस्ट वाटरिंग कर देती हूँ कभी-कभी, और कुछ मैं तो काफ़ी काफ़ी दिन तक वाटरिंग भी नहीं करती हूँ। अब क्योंकि ये बल्ब है तो इनको पानी कम ही चाहिए होता है तो मैं कम ध्यान देती हूँ। अब देखिए कितनी सारी बडिंग यहाँ पे हो गई है। एक पॉट में यहाँ पे चार पांच बर्ड्स दिख रही हैं और भी बल्ब स्प्राउट हो गए हैं। और हर पॉट में इस तरह के जितने भी amaryllis lily के बल्ब थे उनमें बर्ड्स बनना स्टार्ट हो गई हैं। इन्हें marchlilly भी कहते हैं। तो जो फ्रेंड्स नए हैं और कोई अच्छा सा flowering plant लगाना चाहते हैं बल्ब वाला, तो बिल्कुल ये marchlilly के बल्ब आप लगाइए। आप अभी अभी भी नर्सरी से जाके लेके आइए, विथ बर्ड भी आपको मिल जाएंगे, या यूँ ही एक बड़ी साइज़ का बल्ब ख़रीद के लाइए। जब भी आप उसे लगाओगे ना, कुछ ही दिनों में आठ से बारह दिन के अंदर ही आपको उसमें स्प्राउटिंग नज़र आने लगेगी। अक्सर यही होता है कि डायरेक्ट उसमें से बर्ड निकल आती है, पत्तियाँ बाद में आती हैं।
ये देखिए यहाँ पे रजनीगंधा के बल्ब है, इनमें भी स्प्राउटिंग आ गई है। यहाँ कैलेडियम है। तो यही मुझे आज के वीडियो में दिखाना था कि कुछ जो प्लांट होते हैं वो इतने इजी ग्रोइंग है ना कि उनकी केयर करना बिल्कुल डिफ़िकल्ट नहीं होता है। मैं भी काफ़ी दिनों से सोच रही थी कि इनको निकालूं निकालूं, इन्हें फर्टिलाइज़र दूं और ठीक करूं, बट मैंने अभी ये सब किया ही नहीं। और ये देखिए बडिंग पे भी आ गए। तो ये कुछ बल्ब इतने इजी होते हैं ना कि उनको बहुत ख़ास फर्टिलाइज़र वगैरह की भी ज़रूरत नहीं होती है। सीज़न आने पे खुद ही flowering कर देते हैं। तो जैसे ही March चल ही रहा है और इन्होंने ये बडिंग पे आ आ भी गए हैं, तो इतना इजी है ये। तो बस अब मैं इनको उठा के थोड़ा सा क्लीन वगैरह करके और ऐसी जगह पे रखूँगी जहाँ अच्छी सनलाइट आए। तो आज के वीडियो में यही शेयर करना था कि सडनली मुझे एक अच्छा सा सरप्राइज़ मिला टेरेस पे आके। Okay friends, bye, happy gardening.